ये जतना कुछ हो रहा है और जो घंटा करम हो रहा है देश की जनता देख लए है संजय जी अपनी बात रखें सरकार को जगाएं सरकार की आज अंक्त खोलें उनकी नहीं सुनीज़ा कोई अपनी बात रखना चाहे तर्क ये दे रहें कि बिपक्षनी हाउस चलना देना चाहता है जो मनीपुर की घटना हुई है कौन देख सकता है और देश की प्रतिस्ता कितनी गिरी होगी उससे दुनिया में जो लोग भारत को दुनिया में किस उचाई तक पहुचाना चाहते है कल भी भारतिता बाड़ी की तरफ से ये बात आ रही है कि अर्थ ववस्ता में हम तीसे नमबर पर पहुच जाएंगे क्या अर्थ ववस्ता पर आप एक नमबर पर पहुच जाएं और देश में महिलाएं नारियां बेटियों का ये सम्मान होगा मनीपुर जैसी घटना ने सब को मजबूर किया है उस पर खड़े हो जाए उस पर बात रखे और लोग सबासे बैतर राज सबासे बैतर जगे कौन सा प्लेटफॉम जहां पर बात रखी जाए या ना रखी जाए सरकार को आ गयाना चीए और विपक्ष को अपनी बात रखने का मौका हलां कि अब तो परसितियां बदल गई है अब इस्वास परसाब आने जा रहा है उस से महत्मूर यह कि सरकार क्या कारवई करेगी क्या उनको न्याय मिलेगा कि नहीं मिलेगा कि यही नफरत की रादनीत या बोट की रादनीत ऐसे ही चलती रहे है मनिपुर्मी जिस तरह के से विवास वीडियो हम लोग ने देखा है उसको लेकर संसद में मांग हो रही है लेकिन सरकार परधान मंत्री ना आ रहे हैं ना इसका सफ़ाई दे रहे हैं बीजेपी परधान मंत्री सब एक हैं आरेसेस ने जो किया जो नफरत फैलाई और भारती जंता पार्टी की बोट की रादनीत की वज़े से मनिपुर्मी यह सब कुछ हुआ है और सरकार की सब जानकारी में रहा होगा ऐसा नहीं कि एजेंसियों को नहीं पता एजेंसियों को पता है वहां क्या क्या हो रहा है अगर यह सब होते हुए सरकार ने देखा है तो सरकार को सब्ता में नहीं रहना जाए परदार मंचरे एक तिसरा तरम भी उनी का, तिसरी बार चुनकर वो आएंगे. तिसरा तरम आए, पहला और तरम आ जाए, क्या बेटियां, महला आए, माताओं का, इस तरीके से डंगः खंगा जाएगा, कपड़े उतार करके खंगा जाएगा. उसके लिए आपके पास क्या है क्या आप फेज नहीं कर सकते क्या सदन को या जंता को फेज नहीं करना चाहते है इंडिया को आगे नहीं लिया आता है कल इंडिया की नाम को आगे कर रहे थी, स्खिल इंडिया, ना जाने कितनी इंडिया, और आज जब इंडिया से घवरार ने सोचिया, इसका मदध घवराठ जो है, वो साफ है कि जनता इनके खिलाफ है, मैंने पहले भी को उफिर कहता हूं, देश की दो तिहाई जनता इनको झालाचाटी झालाचाटी